हेलो दोस्तों, अगर आप भी सवालों की बड़ी बड़ी कैलकुलेशन से परेशान हैं, अगर आप भी चाहते हैं कि मैं भी बड़े बड़े सवालों को चुटकियों में हल करूं, और अगर आप भी दुकानदार की चीटिंग से परेशान हैं और उसकी चोरी को पकड़ना चाहते हैं, तो भाई स्वागत है आप सभी का Rojgar with Ankit YouTube channel पर। चलिए आज की जो हमारी ट्रिक होगी वो होगी भाई सवालों का जुगाड़, हम लोगों की सीरीज चल रही है। तो अब हमने, अब मुझे थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आपको बताना है। दुकानदार जो होता है बेईमानी करता है, सबको पता है, ज्यादातर करते हैं। अब वो दो तरीके से बेईमानी करते हैं, एक तो बेचते टाइम और एक खरीदते टाइम, दोनों का अलग-अलग अंतर होता है। खरीदते समय जब वो बेईमानी करेगा, माना मैंने वो खरीदते समय उसने बेईमानी की तो उसने 10% का लाभ कमाया। 10% का लाभ का मतलब कि वो 1000 ग्राम की चीज की जगह 1100 ग्राम चीज लेगा, तो भैया वो 10 की चीज 11 में बेचेगा। ये चीज आप ध्यान रखो, जब भी खरीदते समय की बात करेगा तो 10 से 11 हो जाएगा अगर 10% का लाभ है। 10% का लाभ अगर वो खरीदते समय ले रहा है तो 10 की जगह 11 कर दो, सीधा 10 की 10 से 11 कर दो, 10 से 11 कर दो। और अगर वो बेचते टाइम बात कर रहा है, अगर वो बेचते टाइम 10% का लाभ कमा रहा है तो इसका मतलब आपको पता है क्या होगा? इसका मतलब होगा कि वो 1000 ग्राम की जगह 900 ग्राम दे रहा है। 10% का लाभ अगर वो बेचते टाइम कमा रहा है तो दस एक हजार ग्राम की जगह वो 900 ग्राम देगा। इसका मतलब उसकी जेब से 900 ग्राम जा रहा है 1000 की जगह, तो वो 100 ग्राम का फायदा ले रहा है। 1000 जो ग्राम वो मूल्य देकर आया था उसकी जगह में, उसकी जगह पे वो 900 ग्राम दे रहा है। इसका मतलब उसने 100 ग्राम का फायदा कमाया 900 ग्राम पर, क्योंकि उसकी जेब से केवल 900 ग्राम गए हैं। तो 100 ग्राम का फायदा 900 ग्राम पर, तो फायदा कितना हो जाएगा? 9 से 10। बस आपको यही ध्यान रखना है कि अगर 10% की बात करें, कितने ही परसेंट की बात करें, अगर 10% की मैं एग्जांपल लेके चल रहा हूं, 10% की बात करें और आपसे कहे दुकानदार खरीदते टाइम, तो खरीदते टाइम 10 से 11 हो जाएगा। और अगर बेचते टाइम कहे तो बेचते टाइम आपको बस यही चीज आपको ध्यान रखनी है कि 10% का मतलब है तो एक बटे दस, एक बटे दस कर दो और उस चीज को 9 से 10 कर दो। बस 10 जो नीचे वाला है, जो नीचे वाला 10 है वो इधर लिख दो और उसमें से एक घटा के 9 इधर लिख दो। मैंने 9 से 10 क्यों किया ये मैं आपको अभी बता चुका हूं। क्यों? क्योंकि वो 1000 की जगह 900 ग्राम देगा और उसको 100 ग्राम का फायदा 900 ग्राम पर होगा। इसका मतलब वो 9 की चीज 10 में बेचेगा। बस यही ध्यान रखना है। दूसरी चीज आपको बतानी है।
सवाल में किसी और तरह भी आ सकती है कि ग्यारह, एक हजार ग्राम की जगह वो 1100 ग्राम ले रहा है खरीदते टाइम। परसेंट की मैंने आपको चीज बता दी, ये वो ऐसे भी दे सकता है कि 1000 की जगह 1100 ग्राम, तो यानी कि 1000 की जगह 1100 ग्राम, तो रेशियो क्या बन जाएगा 10 से 11। ये तो हो गया खरीदते टाइम। और अगर बात करें बेचते टाइम, तो बेचते टाइम क्या होगा, 1000 ग्राम की जगह वो 900 ग्राम देगा। 1000 उसको देना है, लेकिन उसने चीटिंग की और चीटिंग करके 900 ग्राम दिया। इसका मतलब कि उसे 100 ग्राम का फायदा हुआ 900 ग्राम पर, मतलब कि 1/9, इसका मतलब कि 9 से 10 हो जाएगा। बस आपको यही ध्यान रखना है मेरे भाई। मैंने 10% का आपको एग्जाम्पल बताया, मान लो ये 20% होता और मैं कह रहा हूं खरीदते टाइम, खरीदते टाइम क्या होगा, पांच, बीस परसेंट का मतलब कितना होता है 1/5, मतलब के 5 की जगह 6 कर दो, बस 5 से 6 कर दो। अगर वो कह रहा है बेचते टाइम, अगर वो कह रहा है बेचते टाइम, तो बेचते टाइम क्या होगा कि ये 5 इधर आ जाएगा और इस 5 में से 1 घटा दो, 4 इधर आ जाएगा। बस इस चीज से आपकी जिंदगी आसान होने वाली है। सवालों की शुरुआत करते हैं। देखिए ये सवाल कल मैंने आपको सबसे लास्ट में दिया था, बहुत सारे भाइयों ने, मतलब बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर दिया था, बहुत ही जबरदस्त आंसर आया था, सबका 119 आंसर आया था। देखिए हम लोग कैसे करते हैं इसका जवाब कि 14 सही 2/7% को मैं लिख सकता हूं 1/7 और 16 सही 2/3% को मैं लिख सकता हूं 1/6। 14 सही दो बटे तीन, दो बटे सात का तो वो लाभ कमा रहा है, इसका मतलब 7 की चीज वो 8 में बेचेगा और 16 सही 2/3% की मेरे भाई वो हानि कमा रहा है, इसका मतलब 6 की चीज को 1 की हानि पे वो 5 में बेचेगा। और पहले केस में 13 रुपए अधिक तो प्लस का 13, दूसरे केस में 26 रुपए कम तो माइनस का 26, इसकी इसमें गुणा करो 35, इसकी इसमें गुणा करो 48, अंतर कितना आया 13, इसकी इसमें गुणा करो 65, इसकी इसमें गुणा करो 156, अंतर कितना आया। असली खेल यही था, असली खेल मेरे भाई यही था कि अगर ये दोनों माइनस माइनस में होते, मतलब वो कम कम में बेचता तो भैया हम जोड़ते दोनों का अंतर, अगर वो दोनों प्लस प्लस यानी कि अधिक में बेचता तो हम अंतर इनका माइनस करते। लेकिन जब भी आपके पास आए कि एक प्लस और एक माइनस, प्लस का मतलब कि अधिक में बेच रहा है और माइनस का मतलब कि वो कम में बेच रहा है, दोनों का अंतर जब भी आए तो जोड़ दो दोनों को। तो इसको और इसको मैं जोड़ूंगा 156 और 65 को, तो आएगा 221। तो इस 13 की वैल्यू हो जाएगी 221। तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक की वैल्यू हो जाएगी 17। आपसे क्या पूछ रहा है, आपसे पूछ रहा है वस्तु का क्रय मूल्य। तो एक यूनिट की वैल्यू 17 है, क्रय मूल्य तो भैया 7 था, तो 7 यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सात गुणा सत्रह यानी कि 119 आपका उत्तर आ गया बिना किसी एक्स के, बिना किसी परेशानी के। अब चलते हैं अपनी आज की ट्रिक पे, अब चलते हैं अपनी आज की ट्रिक पे। देखिए ये सवाल अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा है, क्या पढ़ा है हमने कि भैया बेचते टाइम लाभ कमाएगा, खरीदते टाइम लाभ कमाएगा, दोनों कॉन्सेप्ट आपको पता हो गए हैं। देखिए तुलाराम सेठ अपने सामान पर 80% अधिक मूल्य करता है Ankit, तो 80% का मतलब होता है चार बटे पांच, चार बटे पांच यानी कि पांच से कितना करेगा वो, चार अधिक करके पांच से नौ करेगा। और आपसे करा है कि 25% की छूट भी देता है, तो 25% होता है एक बटे चार, यानी कि चार पे वो एक की छूट देगा, तो चार से तीन कर दो। जबरदस्त मेथड बता रहा हूं, कुछ 150 करने की जरूरत नहीं है, चार से तीन कर दिया। यहां पे वो कह रहा है कि बेचते समय, बस यही ध्यान रखना है कि बेचते समय वो एक बटे दस यानी कि ए दस परसेंट कम वजन तोल रहा है, दस परसेंट की वो चीटिंग कर रहा है बेईमान दुकानदार, तो दस परसेंट की चीटिंग कर रहा है बेचते टाइम। तो मैंने जब बताया कि बेचते टाइम इस दस को इधर लिख दो और दस में से एक घटा के नौ इधर लिख दो, बस इस दस को इधर लिख दो बेचते टाइम, इस दस को इधर लिख दो और इसमें से एक घटा के नौ इधर लिख दो। क्यों लिखते हैं, शुरू में आपको बताया था, बस लाइन खींच दो, नीचे जो आएगा वो लाभ का अनुपात आ जाएगा, आपका सवाल खत्म, ध्वस्त हो चुका है। देखिए क्या होगा, इस नौ से तो ये नौ खत्म हो गया भैया, क्या होगा, पांच चौके बीस और क्या दस तिया तीस, तो कितने का अंतर आया, कितने का अंतर आया, दस का, कितने पे, बीस पे, गुणा सौ, आपका उत्तर कितना आ चुका है, पचास परसेंट आपका उत्तर आ चुका है। देखिए कितना बेहतरीन सवाल। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। ऐसे ही बढ़िया बढ़िया सवालों के लिए आप लोग जुड़े रहिए। उम्मीद करता हूं और आशा करता हूं और आपको विश्वास दिलाता हूं, कभी आपका विश्वास नहीं टूटने दूंगा, जबरदस्त ट्रिक लाता रहूंगा। एक दुकानदार खरीदते समय बीस परसेंट, भैया वो खरीदते समय बीस परसेंट, बीस परसेंट का मतलब होता है एक बट्टे पांच। मैंने आपको इतना बेहतरीन बताया था कि अगर खरीदते समय की बात करें तो सीधा पांच से क्या कर दो, पांच से छह कर दो, आपका उत्तर यहीं पे खत्म हो जाएगा खरीदते टाइम। और अगर बेचते टाइम की बात करें तो इस पांच को उठाकर यहां पे लिख दो और इसमें से एक घटा दो, चार लिख दो बस यहां पे। अगर बेचते टाइम बात करें, खरीदते टाइम तो कोई दिक्कत ही नहीं है, सीधा पांच से छह करो। बेचते टाइम जो नीचे वाला पांच है इसको इधर लिख दो, इसमें से एक घटाकर इधर लिख दो, बस लाइन खींच दो, आपका उत्तर आ गया। उत्तर बता दो जल्दी से क्या होगा, पांच से पांच उठ गया है, चार और छह कितना अंतर है, कितना अंतर है दो, कितने पे, चार पे, गुणा सौ, आपका उत्तर भैया कितना आ गया, 50% आपका उत्तर आ गया। बेहतरीन, कोई आपको फॉर्मूला की जरूरत नहीं है, कोई रट्टाफिकेशन की जरूरत नहीं है, सीधा रेशियो मेथड लगाओ, सवाल हवा में। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। ये सवाल देखिए, ये सवाल क्या कह रहा है कि भैया एक दुकानदार वस्तु को बेचते समय 10% कम तोलता है, यानी कि 10% की वो चीटिंग कर रहा है, तो 10% मतलब 1/10। फिर से वही चीज कि वो बेचते समय की बात कर रहा है, तो बेचते समय में 10 तो इधर लिख दो और इस 10 में से एक घटाकर 9 इधर लिख दो। बस बेचते टाइम यही ध्यान रखना है, बेचते टाइम यही ध्यान रखना है, बेचते टाइम यही ध्यान रखना है कि इस 10 को इधर, इसमें से एक इधर कर दो। खरीदते टाइम सीधा कोई दिक्कत ही नहीं है उस टाइम। तो क्या कह रहा है कि वस्तु को कुछ परसेंट अधिक Ankit कर रहा है, मुझे नहीं पता कितना Ankit कर रहा है, और मुझे एक बात पता है कि जो नीचे आता है रेशियो वो लाभ का रेशियो आता है, हमेशा लाभ या हानि का रेशियो सबसे नीचे आएगा, सबसे नीचे लाभ या हानि आएगा। और सवाल में दे दिया कि 20% लाभ, 20% का मतलब होता है 1/5, यानी कि 5 से कितना हो रहा है 6, 5 से कितना हो रहा है 6। मुझे यह बताना है कि उसने कितने प्रतिशत मूल्य बढ़ाया, यहां से यहां कितना परसेंट था, मुझे यह बताना है। देखिए कैसे करते हैं, इसको मैंने ए माना, इसको मैंने बी माना, तो 9 की इसमें ए करूंगा तो 9 ए, इसकी इसमें करूंगा तो 10 बी बराबर क्या है 5/6 नहीं हो जाएगा, 5/6 नहीं हो जाएगा। यहां से ए बटे बी कितना आ गया 10, उधर जाएगा 50 और ये इधर आएगा नौ छिक्के चौवन, यानी कि ए की वैल्यू मुझे 50 मिल चुकी है, बी की वैल्यू मुझे 54 मिल चुकी है। कितना बढ़ाया उसने मूल्य, उसने मेरे भाई कितना बढ़ाया, 50 से 54, 4 बढ़ाया, और कितने पे 50 पे गुणा 100, आपका उत्तर कितना आ गया 8%। 8% आपका उत्तर आपके सामने आ चुका है। बहुत बढ़िया, वीडियो की ट्रिक एक बार दिमाग में सेट हो गई, सारे बेईमान दुकानदार के सारी चीटिंग आप खड़े खड़े पकड़ लोगे कि भैया क्या कर रहा है, मुझे सही उत्तर दे, मुझे सही चीज दे, मैं यहां पे क्वेश्चन पढ़ के आया हूं। ठीक है, चलिए अगले सवाल देखिए। ये सवाल आप स्क्रीनशॉट ले लो, ये सवाल का उत्तर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में देना है, सारे लोगों को इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में देना है कि क्या आएगा इसका उत्तर। जैसे आपने कल रिस्पॉन्स किया था ऐसे ही मेरे भाई आज रिस्पॉन्स करना है। बस दो चीज ध्यान रखनी है कि बेचते टाइम, कि बेचते टाइम आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि 10% का मतलब बेचते टाइम एक बटे दस है तो बेचते टाइम इस दस को इधर रख लो और इसमें से एक इधर रख लो घटा के। अगर खरीदते टाइम कह रहा है तो खरीदते टाइम दस से ग्यारह कर दो, बस आपका चीजें यहीं पे खत्म हो गई कि खरीदते टाइम तो दस से ग्यारह और बेचते टाइम नौ से दस। सवाल की ये मान लो हवा हवा कर दोगे सवाल को। ठीक है भाई, ऐसे ही ट्रिक के साथ हम लोग आते रहेंगे। मिलते हैं अगली ट्रिक में, बस इसका मुझे सॉल्यूशन दे देना और बताना कैसी लगी ट्रिक। धन्यवाद।